आज बॉलिवुड स्टार्स को कौन नहीं जानता वहीं लोगों में बॉलिवुड स्टार के किट्स को लेकर excitement दिखाई देती है सिर्फ स्टार्स को follow नहीं करते हैं लोग बल्कि उनके बच्चों को follow करने में लोगों का खास interest होता है जबकि बॉलिवूड से लिप्स के बच्चों को अपने घरवालों की ही तरह सोशल मीडिया पर चमकने का मिलता है मौका स्टार्सकेट भी लगाता सोशल मीडिया पर अपनी तस्वीरे डाल कर लाइम लाइट में आने की कोशिश करते है उन में से कई बॉलिवूड किट्स ऐसे हैं जो जल्द ही बॉलिवूड में इंट्रीवी कर सकते हैं हाला कि कई बॉलिवूड स्टार किट्स की फिल्मों में इंट्रीवी हो चुकी है वेल आज हम आपको उन स्टार किट्स के बारे में बताएंगे जो सोशल मीडिया पर है काफी पॉपुलर इस लिस्ट में पहला नाम आता है कि इंग खान की बेटी सुहाना खान का 25 साल बॉलिवुड इंडस्ट्री पर राज करने वाले शारुक खान लोगों की दिलों की धड़कन तो है ही लेकिन उनके नक्षे कदम पर अब चल रही है उनकी बेटी सुहाना सुहाना के जहां लाखों फॉलोवर्स है वही सोशल मीडिया पर वो काफी एक्टिव रहती है कई बार अपने पापा शारुकान के साथ फोटो अपलोड कर सुहाना स्पॉट लाइट में आई थी इससे तो यही लगता है कि वो जल्द ही बॉलिवुट का हिस्सा भी बनेगी वैसे दिखने में तो ये स्टार किड है बेहदी खूपसूरत ये और कोई नहीं बलकि सारा अलिखान है उनकी और करीना कपूर के साथ क्लिक गई तस्वीर भी काफी शेयर की गई थी जो काफी वाइरल हुई है वही सैफ अलिख खान और अमृता सिंग की बेटी सारा अलिख खान पर भी सब की नजरे है हाला कि सारा खान की डेब्यू फिल्म केदारनाथ से पक्का हो चुकी है सैफ की बेटी सारा के लिए तो खबरे भी आई थी कि करन जूहर उन्हें और शाहित कपूर के भाई उशान को स्टूडन आफ दे इयर पार्ट टू से लॉंच करेंगे वही सारा ने इसके लिए वजन भी घटाया है वेल अब देखना है कि केदारनाथ के बाद ये फिल्म वाकई बनती है या नहीं धाई किलो हात वाले सनी देओल के बेटे करन देओल भी काफी ट्रेंडिंग में है ये भी उन स्टार केट में से है जो जल्द ही बड़े परदे पर दिखेंगे हाला कि अपने पापा सनी के डिरेक्शन में बन रही फिल्म पलपल लिल के पास से करन डेब्यू करेंगे फिलाल फिल्म की शूटिंग में चल रही है अक्टरिश श्री देवी और फिल्म निर्माता बोनी कपूर की 20 साल की बेटी जानमी कपूर बॉलिवुड में डेब्यू के लिए तयार है जहां अपने अदाओं के लिए श्री देवी जानी जाती है वही जानमी अपनी मा की तरह खूपसूरत है वही करन जोहर की फिल्म धड़क में वो काम भी कर रही है सोशल मीडिया पर भी जानमी की कई फैन फॉलविंग है वही इस लिस्ट में शारुप खान की बेटे आरियन खान का भी नाम है शामिल आरियन हमेशा सोशल मीडिया पर पार्टी और कई तरह के फोटोस भी शेयर करते है इसलिए वह हमेशा गॉसिप में बने रहते है बताया जा रहा है कि बॉलिवुड में जल्द ही आरियन खान की भी इंट्री होगी बोल्ड और होटनेस के लिए अगर किसी का नाम पहले आता है तो वो है जैकी श्रॉफ की बेटी कृष्णा श्रॉफ का कृष्णा ने तो पहले ही टॉपलेस तस्वीरे खिचवा कर हंगामा मचा दिया था लेकिन इंतजार तो इस बात का है कि अपने भाई ट्राइगर की तरह वो कप पड़े पर दिखेंगी जबकि चंकी पांडे की खूपसूरत बेटी अनना पांडे भी पॉपलर केट्स में शामिल है सुन्ने में आया है कि करन जोहर की फिल्म स्टुडेंट आफ दे येर टू से अननन्या फिल्मी करियर की शुरुवात कर सकती है हाला कि इस खबर की पुष्टी फलाल तो नहीं हुई है पर अननन्या भी जेबियो से पहले ही सोशल मीडिया सेलेब बन चुकी है सोशल मीडिया परमिता बच्चन की पोती नव्या नवेली नंदा के लाको फान्स है किलर लुक और डैशिंग पसनालिटी के वज़े से नव्या की फान पॉल लविंग दिन बढ़ती जा रही है हाला कि नव्या फिर्म इंडस्ट्री की सबसे पॉपुलर स्टार बैटियों में गिनी जाती है वही इस लिस्ट में बेबी स्टार किट कोई है तो वो है तैमूर अली खान तैमूर के जन्द के बाद ही वो अपने नाम के वज़े से गौसिप में रहे हाला कि जैसे फैन्स ने करीना के नन्य नवाब की पहली तस्वीर देखी वैसे ही चारों तरफ उनकी क्यूटनिस की चर्चा होने लगी आमतार पर सेलेप्स अपने बच्चों को मीडिया की नजरों से बचाते है लेकिन तैमूर के साथ करीना सेफ ने ऐसा नहीं किया उनके जनम से लेकर अब तक की कई तस्वीरे सोशल मीडिया पर आ चुकी है जिसे देखने के बाद लोगों के मूसे सिर्फ इतना ही निकलता है कि ये इतना क्यूट कैसे हो सकता है तैमूर के बाद अगर किसी की फैन फॉलोविंग है तो वो है शायद और मीरा कपूर की बेटी मीशा कपूर अपनी खूबसुरत स्माइल के वज़े से फेमस हो चुकी मीशा के आये दिन फैन्स बढ़ रहे है वैसे शायद भी अपनी बेटी को स्पॉट लाइट में आने से नहीं रोकते स्टार केड में से अगर कोई तैमूर को बराबरी की टकर दे रहा है तो वो है सिर्फ मीशा वेल ये थी 2017 में पॉपलर हो चुके बॉलिवूड स्टार्स के किट्स की लिस्ट तो जरा आप भी बताईए आप इन में से किसको पसंद करते हैं और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें और पिंक फिला हिंदी को सब्सक्राइब करिए